वेल्कम टो ओवे चैनल आज के वीडियो में बताऊंगा अगर आपको भी रोबलोक्स एप में ये प्रॉब्लम आरीए कि लिख़्ा रहे हैं इसको मैंने कैसे रोब्लम को आज की वीडियो में इस प्रॉबल्व का सोलुशन आपके साथ शेयर करूंगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल S2o2 इंफिन्टी को subscribe कि यह इसी informative वीडियो देखने के लिए तो चलिए शूरू करते इस वीडियो को तो इस प्रॉब्ल्म को solve करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा तो सबसे हमें अपना प्ले स्टोर है उसको अपन कर लेना प्ले स्टोर आने के पाद नाउप है भासिष्ठ को मैं यह पर फिरिसे इंस्टॉल करने जासा और शिर्टॉपन करते हैं स्क्रोल डाउन पर है यहां पर के साथिंग करते हैं और सेय्टिक लिएन्ध करनेक्षा स्क्रोल तो connection and sharing पर click करने के बाद यहां पर नीचे scroll down करना इस पर इस पर scroll down करने के बाद यहां पर option देगेगा reset wifi mobile network and bluetooth का इस पर click कर देना है क्योंकि इस पर click करने के बाद आपकी जो problem है वो solve होने के chance बहुत जादा बढ़ जबते हैं जैसे मैं इस पर click करूंगा तो यहां पर option देगा reset setting तो simply इस पर click कर देना है यहां से तो इस पर click करता हूं और यह कुछ time लेगा reset होने के लिए तो आपको wait करना है और इसको reset होने देना है इसके बाद के खरना है इसके बाद एक बहुत इंपोर्टर स्टाप आप जिससे आपकी प्रॉबलम में कुछ solve हो जाएगी हमें यहां से बैक आ जाने है बैक आने के बाद हमें यहां से क्या करना पड़ेगा तो जैसे यह से बैक आता हूं तो यहां पे नीचे पर क्लिक करने है पहने चैप से क्लिक करने के बाद यहां पर हमें थ्री डोट्स देखेंगे वह इन पर क्लिक करने के बाद यहां पर रिसेट एप प्रिवांस कर देना और आपकी सारी प्रॉबलम सॉल्ट हो जाएगी हमें